दोस्तो ये तो हम सभी जानते हैं कि इस भ्रमाण के कनकन में इश्वर का वास है हर स्थान पर इश्वर मौजूद है यहां तक की हमारे अंदर भी इश्वर का ही वास है भगवान भले ही प्रत्यक शुरूप से दिखाई नहीं देते किन्तु हमें उनकी मौजूदगी का एहसास कई बार होता है और ये एहसास उन्हीं लोगों को होता है जिनके अंदर कोई विलक्षन शक्ती होती है दोस्तो भगवान श्रीकृष्ट ने मनुश्य के ऐसे साथ लक्षनों के बारे में बताया है यदि किसी व्यक्ती के अंदर ये साथ लक्षन दिखाई देते हैं तो वो कोई साधारन मनुश्य नहीं है श्रीक्रिष्ण ने ऐसे मनुष्यpex को सर्वश्रेष्ट कहा है क्योंकि साधारन मनुष्यों में ऐसे लक्षन नहीं होते एक व्यक्ति के अंदर जन्म से ही ऐसे लक्षन दिखाई देने लगते हैं और वो जब बड़े हो जाते हैं तो संसार में कीर्टी प्राप्त करते हैं श्री कृष्ण के अनुसार प्रतेग मनुश्य के जनम के पीछे उदेश्य होता है मनुष्य योनी प्राप्त करना साधारन बात नहीं है 84 लाख योनियों में सर्व श्रेष्ट मनुष्य योनी को ही कहा गया है मनुष्य का जन्म लेकर प्राणी जो कार्या कर सकता है वो किसी अन्य प्राणी के रूप में जन्म लेकर नहीं कर सकता इसलिए मनुष्य को ईश्वर को धन्यावाद देना चाहिए कि उसे मनुष्य योनी प्राप्त हुई है मनुष्य का शरीर प्राप्त करने वाले प्रतेक प्राणी को इसका सदुप्योग करना चाहिए संसार के कल्यान की भावना से कार्य करने चाहिए किन्तु कुछ मनुश्य, मनुश्य का जन्म लेकर भी जानवरों की तरह बरताव करते हैं ये बात भी सत्या है कि हम में से कुछ लोग बहुत भागयशाली होते हैं क्योंकि उन पर ईश्वर की विशेश कृपा प्राप्त होती है और कुछ ऐसी शक्तियां उनके आसपास हमेशा विद्यमान होती है जो हर समय उन्हें सही मार्ग दिखाती है और हर मुश्किल में सहायता करती है यही नहीं, ये ईश्वर्य शक्तियां कुछ ऐसे व्यक्तियों को चुनती है जो खुद भी सही मार्ग पर चलते हैं जिसके कारण आप कई बार मौत को छूकर निकलाते हैं किसी बड़ी दुरगटना से आप बच जाते हैं या कभी किसी बड़ी मुसीबत में नहीं फस्ते हैं ये सब कुछ उस आलों के एक शक्ति के कारण हो रहा है जो आपकी हमेशा रक्षा करती आ रही है भले आप उसे माने या ना माने लेकिन वो हमेशा ही आपके साथ मौजूद रहती है आज हम आपको ऐसे नो संकेत बताने जा रही हैं जिससे आपको पता चल सकता है कि आप कोई साधारन मानव नहीं है आप बाकी साधारन मनुश्य से अलग है और भगवान हमेशा ही आपके साथ रहते हैं तो चलिए जान लेते हैं उन संकेतों के बारे में सबसे पहला संकेत भगवान श्री कृष्न कहती है जो मनुश्य किसी भी कार्या को करते समय सोख दुख के बारे में विचार नहीं करता चाहे सर्दी हो या गर्मी वो कभी अपने कार्या को बीच में नहीं छोड़ता है चाहे कितने भी संकट खड़े हो जाएं वो अपने मार्क से विचलित नहीं होता है हर परिस्तिती में अपने काम में लगा रहता है चाहे उसे लोग भला कहे अथवा बुरा वो अपना कार्य पूरी निष्ठा के साथ करता है उसे खुदपर और ईश्वर पर पूरा विश्वास होता है कि एक दिन वो अवश्य सफल होगा दूसरा लक्षन है श्री कृषन कहते हैं जो व्यक्ति जीवन में कभी दूसरों की बुराई नहीं करता वो सदैव ही दूसरों के विश्य में अच्छी बाते ही करता है वही व्यक्ति सर्व श्रेष्ट होता है आजकल लोग छोटी छोटी बातों पर दूसरों की बुराई करते हैं हर वक्त दूसरों को अपमानित करना, दूसरों की चुगली करना, दूसरों का अहित करना आधी प्रकार के निंदित कार्य करते रहते हैं इसी कारण से वो लोग जीवन में कभी सफल नहीं होते हैं तीसरा संकेत है, जो व्यक्ति अपने द्यानिक कार्यों से बचा हुआ समय ईश्वर की भक्ति, आरादना और नाम स्मरन में व्यतीत करता है और ईश्वर को ही सत्या मानते हुए उनके अनुभूती करने में समर्थ होता है वास्तव में उस व्यक्ति के आसपास एक ईश्वर या शक्तियों का पवित्र घेरा होता है जिसके कारण उसे ईश्वर का आभास होता रहता है इन लोगों को ईश्वर पर पोन्ड विश्वास होता है चाहे दुख हो या सुख ये हर परिस्तिती में इश्वर को याद करते हैं और कभी इश्वर का अपमान नहीं करते चौती बात जो व्यक्ति समाज के प्रति अपना दाइत्व समझते हुए अच्छे और पुन्या के काम करता है मुसीबत में फसे लोगों की तथा गरीब और लाचार व्यक्तियों की मदद करता है आपदा और विपदा आने पर पशु पक्षियों की मदद करता है बुजर्गों का तथा शरीर के अपंग व्यक्ति का कभी अपमान नहीं करता कभी किसी को हीन समझ कर उसका तिरसकार नहीं करता, वो मनुश्य में सर्वश्रेष्ट होता है। जो मनुश्य कभी दूसरों की आजीवी का पर चोट नहीं करता और ना ही कभी दूसरों से घ्रिणा करता है, वो मनुश्य संसार में कीर्टी पाता है। छटा संकेत है, पूर्वा भास होना। संसार में कुछ ही लोगों के पास एक अनुखी शक्ती होती है, जिससे उन्हें भविश्य में होने वाली कुछ विशेश घटनाओं का आभास पहले ही हो जाता है। अपने पास एक विशिष्ट प्रकार की सुगंद का अनुखव होता है, हमेशा सुगंदित फूल, धूप, अगर्बत्ती या कपूर जैसी पवित्र सुगंद का जोका सा हवा में तैटा हुआ महसूस होता है, तो ये उसके आसपास ईश्वर की उपस्तिती का संकेत होता है और देवी देवताओं का आशिरवाद उस विक्ति पर होता है, आठवा संकेत है, दोस्तो हमारे शास्तरों में भ्रह्म महरत का समय बहुत ही शुब माना जाता है, ये दिन का सबसे महत्वपून समय होता है, शास्तरों में इसे देवताओं का समय कहा गया है, क्योंकि इस सम पर वातावरन में एक अनोकी साकारात्म कुझ्जा का संचार होता है। इसलिए शास्तरों में भ्रह्म मोहरत को ही जागने के लिए सर्वश्रेष्ट माना गया है। दुनिया में जादातर लोगों की नीद भ्रह्म मोहरत के समाप्त होने के बाद ही खुलती है। परन्तु जागने वाले लोग सदय और फ्रसंचित रहते हैं और इश्वर की भक्टी में अपना मन लगाती है। इनकी बुद्धी अन्या लोगों से तेज होती है और ये बहुत ही समस्दार होती है। ब्रह्म मोहरत पर जागने वाले लुगु का मन जलाश्य की भाती शांत होता है ये कभी कलेश और लड़ाई जगड़े नहीं करते हैं कभी वाद विवाद में नहीं फसते हैं ऐसा व्यक्ति निश्चित रूप से ईश्वर की इच्छा के अनुसार ही ऐसा करता है उसे ऐसा करने के लिए ईश्वर ये शक्तियां ही प्रवर्तित करती है नोवा संकेत है दोस्तो कई बार हम मंदिर में या किसी धार्मिक सल पर भजन, कीर्टन या कथा सुनने जाते हैं कितने भी सुन्दर भजन हो, कितनी भी अच्छी कथा हो बीच-बीच में हमारा ध्यान भटक ही जाता है और हम कभी अपने घर के विशय में तो कभी अपनी किसी समस्या पर या आसपास बैठे लोगों का विचार करने लगते हैं लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो यही भजन, कीर्टन या कथा सुनने में इतना तलीन हो जाते हैं कि उन्हें किसी भी बात का होश नहीं रहता उन्हें बस अपने पास पवित्रता का एहसास होता है और बहुत ही शुब सानिध्या सुनाई देता है जैसे कि शंक, बासुरी या मंदर की घंटी की आवाज निश्चित ही ऐसे व्यक्ति इश्वर की कृपा के अधीन होते हैं और इश्वर उनके बहुत ही समीप होते हैं इसलिए ही उन्हें इंचमतकारी ध्वनियों का एहसास होता है जो व्यक्ति इश्वर के चर्णों में ही परमानद के अनुभूती करता है और इश्वर भक्ति को ही वास्तविक आनंद मानता हो ऐसा व्यक्ति ना तो कभी दुखी रह सकता है और ना ही किसी को दुख दे सकता है ऐसे व्यक्ति का मन और मस्तिक्ष हमेशा शांत रहता है जिससे वो कभी भी सत्या और सदाचार के मार्ग से विजलित नहीं होता है यही उसे ईश्वर से मिला हुआ एक विशेश आशिरवाद होता है जिससे वो हमेशा समाज में एक आदर और सम्मान का स्थान प्राप्त करता है तो दोस्तों अगर किसी व्यक्ति में ये नो संकेत होते हैं तो उस व्यक्ति पर ईश्वर की विशेश कृपा होती है ऐसा समझन चाहिए अगर आपको भी ऐसे संकेत मिलते हैं तो कमेंट्स में वश्य बताइए जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें कमेंट्स में जय श्री कृष्णा वश्य लिखें साथी चैनल को सब्सक्राइब करें आप सभी का धन्यवाद